अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब खैर खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। तो आज मैं एक नई रेमेडी के साथ हाजिर हुई हूँ आपके सामने। उम्मीद करती हूँ ये भी आपको और वीडियोस की तरह बहुत पसंद आएगी। ज़रूर ट्राई दीजिए कीजिएगा और मुझे फ़ीडबैक देना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। सबसे पहले एक मेरा छोटा सा काम कर दें, मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। आज मैं जो क्रीम बनाने लगी हूँ वो है wrinkles झाइयों के लिए और जो fine lines हो जाती हैं चेहरे पे उम्र की वजह से, उनको रिमूव करेगा, बहुत ही कम कर देगा। ये है चिकपी यानी सफ़ेद चने। सफ़ेद चनों के अंदर मैग्नीशियम बहुत ही ज़्यादा मिकदार में होती है और विटामिन बी विटामिन बी <clears throat> बहुत ज़्यादा हेल्प करती है आपके fine lines रिमूव करने में। सबसे पहले बात करते हैं तो इनको हमने वाश कर लेना है। वाश करके ओवरनाइट के लिए, रात भर के लिए इन्हें भिगो के रख देना है। भिगोने के बाद <clears throat> जो चनों की कंडीशन है वो आपके सामने है। तो इन्हें अच्छी तरह से पानी रिमूव करके इन्हें अच्छी तरह से ग्राइंडर में ग्राइंड कर लेना है। तो ग्राइंड होने के बाद इनकी शक्ल ये इस तरह से हो जाएगी। ग्राइंड करने के बाद भी अगर इसमें ज़रा रह जाए तो इसे स्ट्रेनर की मदद से स्ट्रेन कर लें। तो और इस तरह से बिल्कुल स्मूथ टेक्सचर का एक बैटर आपके सामने आ जाएगा आपके पास। तो इस बैटर में अब हम विटामिन ई ऑयल के कुछ ड्रॉप्स ऐड करेंगे, जो कि आपकी झाइयों को रिमूव करने में हेल्प करेगा। विटामिन ई आपकी स्किन के लिए बहुत ही ज़बरदस्त है, स्किन को टाइटन और ब्राइटन करता है। आप उम्र किसी <clears throat> आप अपनी उम्र से दस साल छोटी नज़र आना शुरू हो जाएंगी अगर आप ये हफ्ते में दो या तीन मरतबा इस्तेमाल करती है। रेगुलर इस्तेमाल से आपकी झाइयाँ और fine lines काफ़ी हद तक रिमूव हो सकती हैं। अभी इसके अंदर हमने डालना है बेबी लोशन। मेरे पास सॉफ्ट टच का था, आप किसी भी ब्रांड का यूज़ कर सकते हैं, जॉनसन्स का यूज़ कर सकते हैं, किसी भी कोई भी बेबी लोशन आप इसमें हाफ़ टेबल स्पून इसमें ऐड करें। अच्छे से मिक्स करना है और आप इसे सेव कर सकते हैं फ्रिज के अंदर एक हफ़्ते के लिए। तो इसे अच्छी तरह से मिक्स करना है। बेबी लोशन आपकी स्किन को बिल्कुल सॉफ्ट सॉफ्ट कर देगा और लटक जाती है स्किन। विटामिन बी ऑयल जो एक्सेंशियल ऑयल, इसमें आप विटामिन ई ऑयल यूज़ करेंगे वो ये देखिए विटामिन ई ऑयल के मैं कुछ ड्रॉप्स इसमें ऐड कर रही हूँ। ये आपके जो स्किन ढलक जाती है उम्र की वजह से, लटकना शुरू हो जाती है, इसको टाइटन करेगा और बिल्कुल अपने आप के चेहरे को एक नई शेप देगा। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। काफ़ी लोगों ने इसे ट्राई किया है। मैंने अपने फ्रेंड्स एंड फैमिलीज़ में फ्रेंड एंड फैमिली को ये यूज़ करवाया और काफ़ी हद तक असर हुआ है इसका। इसीलिए मैं आपको ये यूज़ करने का कह रही हूँ बार बार। सबसे पहले अपने फेस को वाश कर लेना है। वाश करने के बाद थोड़ा थोड़ा लेके <clears throat> मसाज करनी है इसे अपने चेहरे को राउंड मोशन में एंटी क्लॉक वाइज और क्लॉक वाइज आराम आराम से ना झाइयाँ जहाँ पे है वहाँ पे उंगलियों के पोरों की मदद से स्मूथली हैंड से आपने मसाज करने के बाद इसे आधा आधा घंटे के लिए लगा रहने दें। आधे घंटे के बाद आप मलमल के कपड़े से इसे रिमूव करें और रिमूव करने के बाद चेहरे को वॉश करना है और फर्स्ट अप्लाइंग से ही आपकी स्किन ब्राइटन होना शुरू हो जाएगी और बिल्कुल स्मूथ और सॉफ्ट हो जाएगी। जैसे बेबी लोशन, बेबी स्किन होती है ना, बेबी लोशन से आपका <clears throat> आपकी स्किन बिल्कुल स्मूथ हो जाएगी। ये देखें, आप असर देखें, दूसरे हाथ पे दाग वगैरह हैं और इस पे बिल्कुल भी कुछ नहीं है, बिल्कुल स्मूथ स्किन हो गई है। तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे फीडबैक देना मत भूलिएगा। ओके, नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।